हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि ब्याज कैसे निकाला जाता है। तो वीडियो में सिर्फ अंत तक बने रहिएगा। तो देखिए यहाँ पर पहला नंबर प्रश्न है, इस प्रश्न में दिया है कि छः हज़ार रुपये का पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष का ब्याज ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो ब्याज निकालने के लिए एक छोटा सा सिंपल सा फार्मूला आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो वो फार्मूला क्या है, तो ब्याज बराबर फार्मूला होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय, और इसके बटे में क्या होता है, तो इसके बटे में सौ होता है। तो ये क्या है, तो ब्याज निकालने का फार्मूला है। ठीक है, तो इसी फार्मूले के माध्यम से हम ब्याज निकालना सिखलाएंगे। तो चलिए हम सबसे पहले देखें कि मूलधन कितना है। तो इसमें छः हज़ार मूलधन है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, छः हज़ार मूलधन को रख लेना है। ठीक है, अब देखिए गुणा का चिन्ह है तो गुणा का चिन्ह आपको लगा देना है। अब यहाँ पर है दर, तो इसमें दर कितना है, तो पाँच परसेंट है, तो पाँच आपको यहाँ पर लिख लेना है। अब देखिए आपको क्या करना है, तो गुणा का चिन्ह लगा देना है। अब यहाँ पर क्या है, तो समय है, तो समय इसमें कितना है, तो दो वर्ष है, तो दो आपको यहाँ पर लिख देना है और बटे में सौ रख देना है। ठीक है, अब देखिए जो संख्या कटने वाली है उसको सबसे पहले कटा देना है, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। ठीक है, अब जो संख्या बची है उसको आपस में क्या करना है, तो सिंपली गुणा कर देना है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर साठ है, गुणा का चिन्ह है तो गुणा का चिन्ह लगा देना है। अब देखिए यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर क्या है, तो गुणे दो है। ठीक है, तो साठ में अगर पाँच से गुणा कीजिएगा तो कितना होगा, तो तीन सौ होगा। ठीक है, और तीन सौ में अगर अगर आप दो से गुणा करते हैं तो कितना होगा, तो छः सौ होगा। तो ये छः सौ क्या है, तो ये छः सौ रुपया है। तो यही छः सौ रुपया क्या हो जाएगा, तो ब्याज हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर लिख देना है ब्याज इसका कितना निकल कर आया, तो ब्याज इसका निकल कर छः सौ रुपया निकल कर आया। ठीक है, तो इस तरह फ्रेंड्स आप आसान तरीके से ब्याज निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं दूसरे क्वेश्चन को हल करता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो देखिए यहाँ पर दूसरा नंबर प्रश्न में दे रखा है कि तीन सौ रुपये का तीन परसेंट की दर से एक वर्ष का ब्याज ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो ब्याज निकालने के लिए हम सिंपल सा फार्मूला लिखेंगे सबसे पहले। तो ब्याज बराबर क्या होता है, तो ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय, और इसके बटे में क्या होता है, तो इसके बटे में सौ होता है। तो ये क्या है, तो ये ब्याज निकालने का फार्मूला होता है। अब देखें कि इसमें क्या है, तो पहला नंबर में इसमें दिया है मूलधन। तो हम प्रश्न में देखें कि मूलधन इस प्रश्न में कितना है, तो इस प्रश्न में मूलधन तीन सौ रुपया है। तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है, तो तीन सौ रुपया लिख देना है। तो तीन सौ आपको यहाँ पर लिखना है। अब देखिए गुणा का चिन्ह है तो गुणा का चिन्ह लगा देना है। अब यहाँ पर दर है, तो इस प्रश्न में दर कितना दिया है, तो दर इसमें तीन परसेंट है, तो आपको यहाँ पर तीन लिख देना है। अब देखिए गुणा का चिन्ह है तो गुणा का चिन्ह लगा देना है।
अब यहाँ पर क्या है तो समय है, तो हम प्रश्न में देखेंगे कि समय कितना दिया है, तो इसमें समय एक वर्ष का दिया है, तो आपको यहाँ पर एक वर्ष लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर क्या है तो इसके बटे में सौ है, सौ है, तो हम यहाँ पर भी क्या करेंगे तो यहाँ पर भी हम सौ लगा देंगे। अब देखिए जो संख्या कटने वाली है उसको सबसे पहले सिंपली क्या करना है तो कटा देना है। तो जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। अब आपको जो संख्या बची है उसको आपस में क्या कर देना है तो गुणा कर देना है। तो तीन गुणे तीन गुणे वन है, तो जब तीन में तीन से गुणा कीजिएगा तो तितरी के नौ होगा, और नौ में जब एक से गुणा कीजिएगा तो नौ एकम नौ होगा। ठीक है, तो ये नौ क्या है तो ये नौ रुपया है, तो आपको यहाँ पर लिखना है नौ रुपया। तो ये नौ रुपया क्या है तो ये ब्याज है। तो ब्याज निकल कर कितना आया तो नौ रुपया निकल कर आया। तो इस तरह फ्रेंड्स आप आसान तरीका से ब्याज निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।